आज बनने जा रहे हैं सूजी के लड्डू। यकीन मानिएगा ये बिना तेल और बिना घी के बने हैं। आप देखेंगे तो रह नहीं पाएँगे इसको खाए बिना। तो आइए देख लेते हैं कि ये बिना घी और बिना तेल के कैसे लड्डू बन कर के तैयार होते हैं।
हाय फ्रेंड्स, Kamini ki kitchen में आपका बहुत बहुत स्वागत है। अगर आपको मेरी रेसिपीज़ अच्छी लगती हैं तो मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। तो आइए आगे देख लेते हैं।
तो यहाँ पे हमने एक कप सूजी ले ली है। ये बारीक कर लिया है इसको मिक्सी ग्राइंडर में जार के, और ये हमने एक कटोरी चीनी ले ली है। बराबर क्वांटिटी में इसको हमने पीस लिया है। और ये थोड़े से ड्राई फ्रूट्स है, काजू और बादाम। यहाँ पे हमने इलायची पाउडर ले लिया है। इतने सामान से हमारे रवा के लड्डू बन कर के रेडी हो जाते हैं। तो बिना घी के हमने पैन में रवा डाल दी है। रवा को सूजी भी बोलते हैं। अब इसको हम चला लेंगे। इसको हम चलाते हुए भूनेंगे। आप इसके लिए नॉन स्टिकी पैन ही लें। तो हम इसमें डाल देंगे चार बड़े चम्मच मलाई। हमने पूरी मलाई को इसमें डाल दिया है। ये ताज़ी दूध की मलाई है। इसको भी हम अच्छे से कर देंगे मिक्स। इसको अच्छे से हम जो गुठलियाँ इसमें हो जाती हैं मलाई डालते उसको अच्छे से हम रब करते हुए इसको मिलाते रहेंगे, चलाते रहेंगे। ये देखिए हमारा कितना बढ़िया रवा भुंज गया है। कलर भी इसका चेंज हो गया है। अब हम इसमें डाल देंगे थोड़ा सा दूध। जो हमने एक कटोरी रवा लिया था उसी से आधी कटोरी आप इसमें दूध डाल दें। अब इसको भी हम अच्छे से कर लेंगे मिक्स। यकीन मानिएगा ये लड्डू इतने स्वादिष्ट और इतने सॉफ्ट बन करके रेडी होते हैं कि आप खाएँगे तो आपके मुंह में ये घुल जाएंगे। तो हमने इसको भी अच्छे से कर लिया है मिक्स। ये देखिए, इसको दबाते हुए बढ़िया से अच्छे से इसको मिक्स कर लें। फ्लेम को लो ही रखना है। ये हमारा रवा भून करके रेडी हो गया है। अब हम इसमें डाल देंगे अपने कटे हुए ड्राई फ्रूट्स, कुटी हुई इलायची, इनको भी हम अच्छे से भून लेंगे। देखिए कितना बढ़िया हमारा कलर आ गया है। यकीन मानिए इसकी खुशबू भी बहुत अच्छी आ रही है।
ये देखिए, अब गैस को कर देंगे ऑफ़, इसको हम थोड़ा सा ठंडा होने देंगे। ये इतना ठंडा हो गया है कि मैं इसको छू सकती हूँ। अब हम इसमें डाल देंगे अपनी पिसी हुई चीनी। अगर आपके पास पिसी हुई चीनी नहीं है तो आप इसमें बूरा भी डाल सकते हैं। तो हम इसको अच्छे से कर लेंगे मिक्स। ये गुनगुना ही है अभी, एकदम ठंडा ना करें, नहीं तो ये अच्छे से बाइंड नहीं होगा। ये देखिए, इस तरीके से हम लेंगे और अपने लड्डू बांध लेंगे। ये देखिए ये देखिए, इस तरीके से हम अपने गोल गोल लड्डू बना लेंगे। इसको अब हम कर लेंगे बादाम से गार्निश। बहुत झटपट ये लड्डू बनकर हमारे रेडी हो जाते हैं। अब मैं आपको इसको तोड़ के दिखाती हूँ कितने सॉफ्ट ये लड्डू हमारे बन करके रेडी हुए हैं। अगर रेसिपी अच्छी लगे तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर देना।